पिछली कक्षा में शुरू किया था शब्द विश्लेषणात्मक पक्ष, जिसको हम पद परिचयात्मक पक्ष भी कहते हैं। आमतौर पर आप सभी लोगों के पाठ्यक्रम में, प्रतियोगी परीक्षाओं के पाठ्यक्रम में एक चीज़ लिखी होती है जिसमें पद परिचय आपको देना होता है। और उस पद परिचय में, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब किसी शब्द की व्युत्पत्ति पूछी जाती है तब हम उसमें कौन सा उपसर्ग है, कौन सा प्रत्यय है, कौन सी संधि और कौन सा समास है, इसके विषय में बात करते हैं। और जब पद परिचय पूछा जाता है, जब उसमें हमें ये बताना है कि संज्ञा कौन, संज्ञा है क्या, संज्ञा है तो उसका भेद कौन सा है, फिर संज्ञा के लिंग क्या है, फिर संज्ञा का वचन कौन सा है, कौन से कारक में है, तो ये हमें इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो पद परिचय में काम आती है। मैंने आपको कल एक बात बताई होगी कि एलडीसी में एक प्रश्न आया था। इस प्रकार के प्रश्न जो आते हैं उनका समाधान हमें कैसे करना चाहिए, आज हम उसी बारे में बात करने वाले हैं। प्रश्न ये था कि संज्ञा पद के विकारक तत्व हैं, और यहां पर मैं अ दे दूं आपको काल, ब दे दूं पुरुष, स दे दूं, यहां पर क की जगह का कर लीजिएगा, एक मैंने वाच्य दे दिया और दो मैंने जो है वो वचन दे दिया। अब आपको ये बताना है कि इन चारों में से कौन सा संज्ञा का विकारक है, तो हमें क्या करना चाहिए। मैं यदि आपसे अभी पूछता हूं तो आप में से कोई उत्तर देगा क्या?
वचन।
हम्म, वचन।
वचन।
और कोई? क्योंकि इस बारे में हम बात कर चुके हैं। जैसे संज्ञा, जैसा कि हम जानते हैं हमारी भाषा में एक तो विकारी शब्द हैं जिसमें हमने चार चीज़ों को लिखा था, बोलो कौन कौन सा था? संज्ञा, फिर था सर्वनाम और विशेषण था, और एक थी क्रिया।
क्रिया जो है वो विकारी हैं, लेकिन क्रिया के जो विशेषण हैं वो अविकारी हैं। संबंध सूचक, समुच्चयबोधक और विस्मयादिबोधक, ये जो हैं वो अविकारी हैं। और विकारक कौन कौन से हैं? तब हमने ये कहा था कि भाई विकारक जो हैं वो हैं लिंग, वचन, कारक, काल, वाच्य और पुरुष। ये जो छह तत्व हैं ये विकारी पदों में विकार उत्पन्न करते हैं। कई बार बहुत सीधा सीधा प्रश्न आता है और जो एसआई की परीक्षा में बैठने वाले हैं वो अभ्यर्थी इस बात को विशेष अवधान के साथ में पढ़ना चाहिए उनको। चार चार प्रश्न इस टॉपिक से आते हैं जो मैं करवाने जा रहा हूं। आप 2010 का पेपर उठा के देखिएगा, अभी जो विगत एसआई जो हुआ 2018 में उसको देखिएगा, और फिर से परीक्षा आने वाली है। पहला तो सीधा सीधा प्रश्न यही आ जाता है कि निम्न में से कौन सा विकारी है और कौन सा अविकारी, ऐसा प्रश्न आता है। तो ये तो रटने की बात थी कि भाई विकारी चार हो गए, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। ये विकारी क्यों है? क्योंकि लिंग, वचन, कारक, काल, वाच्य, पुरुष के अनुसार ये अपना रूप बदल लेते हैं। दूसरा प्रश्न आता है कि अविकारी किसे कहते हैं? जो सदैव एक से रहते हैं, जिन शब्दों का, जिन पदों का रूप बदलता नहीं है, किसके अनुसार? लिंग, वचन, कारक, काल, वाच्य, पुरुष के अनुसार जिनका रूप नहीं बदलता है उसको हम क्या बोलते हैं? अविकारी। अब तीसरा प्रश्न ये आता है कि निम्न में से कौन सा विकारक है? तो विकारक में तीन ये दे दिए और चौथा लिंग दे दिया। विकारक मानी विकार उत्पन्न करने वाला। तो बहुत छोटी छोटी चीज है ये, इन छोटी चीजों को हमें ध्यान रखना चाहिए। तो पहला तो आपका काम यही होना चाहिए कि कल की जो कक्षा थी मैंने आपको बताया था ये विकारी है, ये अविकारी है, ये विकारक है, और इनकी परिभाषा मैंने बताई थी, बहुत संतुलित रूप से मैं पढ़ा के गया था। आज इससे आगे जब हम बढ़ते हैं तब आपसे पूछा जाता है कि संज्ञा पद के विकारक कौन से हैं, या आपसे पूछ लिया कि इनमें से सर्वनाम के विकारक कौन से हैं, या आपसे ये पूछ लिया कि निम्न में से विशेषण के विकारक तत्व है या नहीं है, या आपसे ये पूछ लिया जाता है आमतौर पर कि क्रिया के विकारक तत्व कौन कौन से हैं या कौन कौन से नहीं है। अब हमें इन प्रश्नों का उत्तर कैसे देना चाहिए, आगे चलता हूं। पहले जिस यान में आप सवार हैं उसकी हमें खोज खबर कर लेनी चाहिए कि हमें जाना कहाँ है। आगे की जो कक्षा है आज की, उस कक्षा में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि संज्ञा के विकारक कौन कौन से हैं, सर्वनाम के विकारक मानी विकार उत्पन्न करने वाले, विशेषण के कौन से हैं, क्रिया के कौन से हैं, ये बात हमें भली भांति जान लेनी चाहिए। तो देखिएगा, मैं यहां से कोई एक उदाहरण लेता हूं और मेरे साथ साथ आप लोग लिखते जाइएगा। बच्चों, मैंने एक उदाहरण ले लिया कोई भी, जैसे कल मैंने आपको बताया था कि मैला पानी अभी बहा, तो कुछ और उदाहरण ले लेते हैं आज। जैसे मैंने एक उदाहरण लिया, लड़का, फिर मैंने कहा वह, फिर मैंने कहा मोटा, और फिर मैंने कहा जाता है। अब लड़का जैसा कि हम जानते हैं ये संज्ञा पद है, वह जो है वो सर्वनाम पद है, मोटा जो है वो विशेषण पद है, और जाता है जो क्रियापद है। आज हम इन्हीं चारों के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि विकारी यही है। जब मैं आपसे ये कहता हूं, पहली बात तो ये ध्यान रखें, जितने भी विद्यार्थी इस कक्षा को सुन रहे हैं, याद रखिए कि वाक्य में, वाक्य की जो संरचना होती है उसमें आमतौर पर हम देखते हैं कि पहले कर्ता आता है, फिर कर्म आता है और अंत में क्रिया आती है। ये एक सामान्य फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया कि पहले कर्ता आएगा, फिर कर्म आएगा, फिर क्रिया आती है। लेकिन जो कर्ता का जो विस्तार है वो हमेशा कर्ता से पहले आता है। कर्ता का विषय विस्तार का मतलब क्या है? जैसे मैंने कहा सुरेश विद्यालय जाता है। अब मैं ये वाक्य बोलता हूं कि सुरेश विद्यालय जाता है, इसमें सुरेश जैसा कि हम जानते हैं कर्ता है, विद्यालय उसका कर्म है और जाता है जो क्रिया है। अब प्रश्न ये उठता है कि भाई मैंने ये कहा कि कर्ता का जो विस्तार है वो कर्ता के पहले आता है, आगे नहीं आना चाहिए। कर्ता का विस्तार क्या हो सकता है? जैसे मैंने कहा रमेश, रमेश विद्यालय जाता है, तो मैं ऐसे नहीं कह सकता कि रमेश सुरेश चंद्र का पुत्र विद्यालय जाता है। मुझे ऐसा कहना पड़ेगा सुरेश चंद्र का पुत्र रमेश विद्यालय जाता है। यदि मैं कहता हूं कि अच्छा, विशेषण भी कर्ता का विस्तार होता है, बहुत ध्यान से सुनने की बात है ये, विशेषण भी कर्ता का विस्तार होता है। जैसे मैंने कहा कि भाई आ, लड़का जाता है, लड़का, अब लड़के के साथ में मुझे विशेषण जोड़ना है तो मैं क्या कहूँगा? लड़का सुंदर जाता है, ये कहूँगा तो गलत हो जाएगा ना। वैसा ही मैंने यहाँ पर ये क्या कहा है, सर्वनाम वाक्य में पहले आता है, यदि कर्ता के रूप में सर्वनाम का प्रयोग हुआ है तो ये वाक्य दोष है। इस वाक्य में जो मैंने वाक्य लिखा है इसमें आपसे ये पूछ ले, यही प्रश्न आ गया परीक्षा में, और आपसे पूछ ले कि इस वाक्य में क्या ये सही वाक्य है, तो बिल्कुल ये कहना है कि सही वाक्य नहीं। तो मैंने क्यों लिख दिया, पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूँ, क्योंकि मुझे ये इसी फॉर्मेट में चाहिए था, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया के रूप में, क्योंकि आज मैं इसी की बात कर रहा हूँ, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया की। पहली चीज तो ये है। अब दूसरा ये है कि मैंने पहले लड़के को लिया इसीलिए है क्योंकि मुझे पहले क्या करना था, संज्ञा बतानी थी। होना क्या चाहिए था, वह पहले आकर के वह फिर मोटा इधर आता, लड़का जाता है, तब ये वाक्य होता वह मोटा लड़का जाता है। लेकिन मैं ऐसा करता तो आपके समझने का जो एक तरीका जो था वह भंग हो जाता। ये इतनी जो बात मैं आपको बता रहा हूं वो इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मेरी लिखी हुई बात आपके लिए प्रामाणिक होगी और आपके लिए नहीं, पूरे राजस्थान के विद्यार्थी इस कक्षा से जुड़े होते हैं, आप सभी जानते हैं। तो कहीं ऐसा नहीं मान ले कि भाई ये सर ने गलत लिख दिया है, या फिर कोई बिल्कुल अबोध है तो वो ये मान ले कि नहीं नहीं ऐसे ही वाक्य बनते हैं। बच्चों इसके अंदर दोष है वाक्य में, और कौन सा दोष है? पदक्रम का दोष है। किसका दोष है? माने कि मैंने इसमें पदों का जो क्रम, जो वाक्य में वाक्य की संरचना के अनुसार जो आवश्यक था उसका निर्वहन मैंने नहीं किया है। इसका मतलब ये पदक्रम दोष से ग्रस्त है। एक तो ग्रसित शब्द गलत होता है, हमें क्या बोलना चाहिए? ग्रस्त बोलना चाहिए। अभावग्रसित यदि आप बोलते हैं तो ये शब्द गलत है, अभावग्रस्त है वो व्यक्ति, हमें ऐसा बोलना चाहिए। लेकिन अमूमन मैं आमतौर पर यह सुनता हूं कि वो रोगग्रसित हो गया। रोगग्रसित नहीं हो सकता, ग्रस्त होगा। जैसे हम लब्ध प्रतिष्ठित बोल देते हैं, वो जो गलत है, लब्ध प्रतिष्ठित होना चाहिए। इसी प्रकार से मैं बहुत बार देखता हूं कि शिक्षक भी बोल देते हैं कि आ, ये पुस्तक अनुवादित है। क्या है? अनुवादित कोई शब्द नहीं होता है, क्या होना चाहिए? अनुदित। क्या होना चाहिए बोलो? तो कई सारे शब्द हैं, शिक्षक भी साथी मेरे सुन रहे हैं, तो क्योंकि हम एक दूसरे से सीखते हैं, सीखना चाहिए। इन शब्दों का प्रयोग हमें कम से कम करना चाहिए। जैसे एक शब्द का प्रयोग हम करते हैं आमतौर पर, आकर्षित, वो मुझसे आकर्षित हो गया, हम ऐसे बोलते हैं। ये शब्द भी गलत है। आकर्षित शब्द व्याकरणात्मक दृष्टि से गलत है, आकर्षण शब्द बनता है भाववाचक, और आकर्षित की जगह हमें आकृष्ट कहना चाहिए। क्या कहना चाहिए? वो मुझसे आकृष्ट था, वो मुझसे आकर्षित था, ऐसे नहीं। मैं उसकी तरफ आकर्षित हुआ नहीं, मैं उसकी तरफ आकृष्ट हुआ। ये आकर्षित शब्द का प्रयोग, ये हिंदी ने क्या किया कि हर्षित शब्द तो बनता है, कुसुमित भी बनता है, कलंकित भी बनता है, मंचित, रचित, विरचित, ये शब्द तो बनते हैं, लेकिन इन शब्दों की लयात्मक तर्ज पर हमने कुछ और शब्दों को भी बिगाड़ दिया, उसका वापस शोधन होना चाहिए। तो इसमें ये पदक्रम नामक एक दोष होता है वाक्य में, उससे ही ग्रस्त है। ये साथ में आपको एक थोड़ी सी मैं आपको साइड सीन भी मैंने आपको दिखा दिया, वो इसलिए कि आप इसको सही नहीं मान लें, ये वाक्य गलत है। चलिए, मैंने आपको जैसा कि बताया था, आज की जो कक्षा है वो ये है कि संज्ञा पद के विकारक कौन से हैं, सर्वनाम के विकारक, विशेषण के विकारक और क्रिया के विकारक तत्व क्या है, इसी पे बात करने वाला हूं। मैंने ये वाक्य आपके सामने लिख दिया है, लड़का वह मोटा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैं समझता हूं कि यहां से आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाले हैं। बस बहुत ध्यान से सुनिएगा। और पूरी, जैसा कि मैंने कल आपको बताया था, एक एक्सपेरिमेंट कराया था अंगुली वाला, आपको ध्यान होगा। तो केवल आंखें ही खुली नहीं रखिएगा, कान भी आ, जो है उसके साथ, क्योंकि हमारी दो इंद्रियां जो हैं वो ज्ञानात्मक दृष्टि से मुझे लगता है कि हम आंख और कान से आ, किसी भी ज्ञान का 80% तक, ये कोई मेरा कोई रिसर्च नहीं है, मैं नहीं मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ, लेकिन हाँ मुझे ऐसा लगता है कि यही दो इंद्रियां जो है बहुत सपोर्ट करती है हमें किसी ज्ञान को प्राप्त करने के लिए। इसलिए हमें बहुत ध्यान से, आंख तो खुली है ही है, कान भी खुले रखें और उसके साथ में मन जरूर जोड़ लें, क्योंकि मन जो है वो उल्लू का पट्टा होता है, ये इधर उधर भागता है। तो इसको आप आंख और कान के साथ इसको बांध करके रखेंगे और मेरे शब्दों को यदि सुनेंगे तो ये प्रश्न आपको क्लियर होने वाले हैं। चलिएगा आगे चलता हूँ। एक टेबल बनाइएगा, देखो इस तरह से लिखें, लिंग, वचन, कारक, काल, वाच्य, पुरुष। इस तरह से एक टेबल बना लीजिएगा।
यहाँ पर संज्ञा लिखें, यहाँ पर सर्वनाम लिखिए, यहाँ पर विशेषण लिखें और यहाँ पर क्रिया लिख दें। ये विकारी हैं, ये जो है वो विकारक है। और ये वाक्य आपके सम्मुख। मेरा जो वाक्य है वो है, लड़का वह मोटा जाता है। हम इस टेबल के माध्यम से ये टेस्ट कर रहे हैं कि कौन सा, किसका कौन सा विकारी पद है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए लिखना बंद कर दें और ये श्वेत पट की तरफ आपका ध्यान होना चाहिए। पहला वाक्य लेता हूं मैं, लड़का। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि किसी व्यक्ति, किसी वस्तु, किसी स्थान, अवस्था, भाव के बोधक शब्दों को संज्ञा कहते हैं। कल मैंने एक बात आपसे लिखवाई थी कि व्याकरण में पदार्थ के नाम को सूचित करने वाले जो शब्द हैं उसको संज्ञा कहते हैं। व्याकरण में पदार्थ के नाम को सूचित करने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। जब मैं लड़का बोलता हूं तो आपके मस्तिष्क में कोई क्या पदार्थ आता है, हाँ या ना? और लड़की बोलता हूं तो और घोड़ा बोलता हूं तो, गधा बोलता हूं तो, कौवा बोला तो, रसगुल्ला बोला तो, हाथी बोला तो, मैंने दुनिया में जितने भी शब्द हैं, चाहे कोई भी शब्द मैं बोलूंगा, आपके मस्तिष्क में कोई ना कोई पदार्थ अवश्य आएगा। बोलो हाँ कि ना? तो इसका मतलब जो पदार्थ का जो नाम है वो क्या कहलाएगा? संज्ञा। क्या कहलाएगा? संज्ञा। चलिए, तो अब ये संज्ञा है। अब हमें ये देखना है कि ये लड़का जो शब्द है ये क्या लिंग के अनुसार रूप बदलता है, हाँ या ना? बोलो, बदलता है। कैसे? लड़का का क्या बनता है? बोलो, लड़की बनता है। ये लड़का जो था उसे लड़की बनता है, इसका मतलब संज्ञा पद जो है वो लिंग के अनुसार रूपांतरित होते हैं। आपको कभी भी स्वप्न में भी कोई ये कहे कि भाई संज्ञा शब्द जो है वो लिंग के अनुसार रूपांतरित होते कि नहीं होते, तो आपका उत्तर क्या होगा? होंगे। ये ध्यान रखिएगा। और जिस लड़का से लड़की बना, और मैंने यदि चाचा बोला होता तो चाचा भी संज्ञा ही है, संबंधवाचक शब्द भी संज्ञा। इस दुनिया में संज्ञा के अलावा कुछ है ही नहीं, है ना? ये ध्यान रखो। रूपांतरण होता है, रूपांतरण, हालांकि वो कहीं अपवाद हो जाते हैं जहां पर नहीं भी होता है, है ना। जैसे उल्लू है, उल्लू शब्द है, उल्लू एक संज्ञा है, तो उल्लू का लिंग रूपांतरण क्या होता है? उल्लूड़ी। हम्म, होता है क्या? बोलो हाँ या ना? नहीं, नहीं होता। तो इसका मतलब ये है कि ये जो बात है कि लिंग के अनुसार रूपांतरण होते हैं, ये 99% तो काम करती है, लेकिन 100% तो भगवान के अलावा किसी की औकात नहीं है कि कोई काम करे। ये ध्यान रखिएगा। तो ये लिंग के अनुसार रूपांतरण, उल्लू से उल्लू का लिंग रूपांतरण करने के लिए हमें उसके पीछे नर और मादा जोड़ना होता है। क्या जोड़ना होता है? नर और मादा जोड़ना होता है, नर उल्लू मादा। इसी तरह से कौवा का विलोम शब्द हम कौवी बनाने लग गए हैं, लेकिन ये व्याकरण के क्षेत्र में गलत है, है ना। चिंटा से हम चिंटी बना लेते हैं, है ना, बात समझ। कोयल से कोयल ही नहीं होता है, है ना, कोयलड़ी शब्द चलता है राजस्थानी भाषा में, लेकिन फिर भी इसका प्रयोग टेक्निकल टीम ध्यान दें, यदि मेरी आवाज़ आ रही तो ठीक है, यहाँ साउंड जो है वो कक्ष में नहीं आ रहा है तो ध्यान दें। तो ये इस प्रकार का रूपांतरण होता रहता है, ये ध्यान रखिएगा। और जैसे एक शब्द है जीव, क्या शब्द है बोलो? जीव। अब ये जीव कैसी संज्ञा है? पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है बोलो? अरे मैंने आपसे परीक्षा में पूछ लिया, जीव क्या है, पुल्लिंग है स्त्रीलिंग है? ये उभयलिंग है। क्या है बोलो? हम कोई पुरुष मरता है तब भी क्या बोलते हैं? जीव निकल गया।
और स्त्री मरती है तब भी क्या बोलते हैं? ये तो बोलते हैं उसका जीव निकल गया, ऐसे थोड़ी कि जीवड़ी निकल गई, है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि जीव शब्द भी उभयलिंगी है, इनका कोई रूपांतरण नहीं होता, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। चलिए, तो लिंग के अनुसार संज्ञाएं बदलती है, ये आपको पता हो गया। अब मुझे ये बताइएगा कि ये संज्ञा जो लड़का संज्ञा शब्द है, इस वाक्य को इसमें घटा रहा हूं मैं, ये तो आपको समझ में आता ही है। अब ये लड़का जो है वो क्या वचन के अनुसार बदलता है, हाँ या ना? क्या होता है?
लड़का लड़के।
लड़का से लड़के, लड़के क्या है, बहुवचन है, कंफर्म। मैंने आपको ये कहा था कि भाषा को रटने से भाषा नहीं आती। बच्चों, भाषा को सीखना शुरू करो, और सीखोगे तो आएगी, रटोगे गड़बड़ हो जाएगी। मुझे एक बात बताओ, मैंने कहा ये लड़के इधर आ, बहुवचन है क्या? पापा बाहर से आए, लड़के को खाना खिलाया, बहुवचन है? बोलो हाँ ना। अब बताओ, बोलो ना, अब आप लोग कह रहे थे ना लड़के तो बहुवचन है, हैं? लड़कों, ये निश्चित रूप से सही बात है कि लड़के बहुवचन होता है, लेकिन सार्वभौमिक बहुवचन नहीं होता। स्पष्ट बहुवचन लड़के का जो होगा वो क्या होगा बोलो? लड़कों होगा। क्या होगा? लड़कों होगा। इसमें हमें कोई संदेह नहीं करना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। तो ये स्पष्ट बहुवचन जो होगा वो ये होगा, लड़कों होगा। चलिए, जैसे मैंने कहा घोड़ा, क्या बोला? बहुवचन बनाओ, घोड़े को घास खिलाओ, कितने को खिलाओगे? उस घोड़े को इधर लाओ, कितने बताओ? तो घोड़ों होगा, क्या होगा? बोलो व्याकरण, जो बोल रहा हूं बोलो व्याकरण रटने से नहीं आती, इसलिए हमें आंख और कान के साथ क्या लगानी चाहिए? हाँ दिमाग। ये दिमाग और बुद्धि अलग अलग होती है क्या? हम्म, चलिए हम कहीं अलग चले जाएंगे। लगानी चाहिए, बात समझ में आ रही होगी आपको। तो वचन के अनुसार बदलता है, हाँ कर दूं आप सबकी हाँ है, लेकिन इसमें यह ध्यान रखना है कि पुल्लिंग शब्द बदलते हैं, है ना। जैसे पुल्लिंग बदलते हैं वैसे ही स्त्रीलिंग बदलते हैं। जैसे चिड़िया शब्द है, क्या है बोलो? चिड़िया। अब चिड़िया है, चिड़िया जो शब्द है उसका बहुवचन रीट में पूछा गया प्रश्न है, चिड़िया का बहुवचन क्या होगा बोलो? चिड़ियाएं। लड़की का बोलो? महिला, नारी, है ना। बहुवचन जब बनाते हैं तब दीर्घ ई जो है वो ह्रस्व हो जाता है। नारी में तो री बड़ा होता है, लेकिन नारियां बनाओगे तो छोटा हो जाएगा। बात समझ में आ गई ना? तो जो चिड़िया है उसका क्या बनाओगे?
चिड़ियाएं, हाँ नो। जो आकारांत स्त्रीलिंग शब्द होते हैं उसके ऊपर हम अनुनासिक लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? जिसको बचपन में हम चंदा मामा कहते थे ना, बोलते थे ना, हाँ हाँ चंद्रबिंदु। आजकल तो ये चंदा मामा जो है ना वो चला गया, अब नहीं है। अब आप पत्र पत्रिकाओं में उठा के देखोगे तो हमने देखो कितना कितना सुंदर भाई, कहाँ शब्द को हमेशा हमें ऐसे ही लिखना चाहिए, लेकिन आजकल क्या करते हैं हम, हर जगह फैशन आ गई है ना, कपड़ों में फैशन रखी है, कोई नहीं है ना। मस्तिष्क भारतीय होना चाहिए हमारा, ये ध्यान रखिएगा। कितने भी बड़े बन जाए मस्तिष्क में भारतीयता होनी चाहिए। तो धीरे धीरे क्या किया हमने, उन शब्दों को बाहर ही कर दिया। तो अनुनासिक और अनुस्वार दो अलग स्वतंत्र चिन्ह है, उनका प्रयोग हमें करना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, तो वचन के अनुसार बदलता है। जैसे चिड़िया जो शब्द है उसका क्या बनेगा? चिड़िया, चिड़िया क्या बनेगा बोलो? कहानी से तो कहानियां बन जाता है। तो बहु लिंग परिवर्तन के, वचन परिवर्तन के नियम होते हैं, उस नियमों को हम आज बात नहीं कर रहे हैं, आज हम इतना ही बात कर, ये केवल मैं आपको एक आउटलाइन दे रहा हूं, मैं आपको कोई लिंग और वचन नहीं पढ़ा रहा हूं आज, ये ध्यान रखिएगा। क्योंकि ये जब तक आपके कॉन्सेप्ट क्लियर ही नहीं होता, जब तक लिखो बच्चों संज्ञा के तीन भेद होते हैं, ये तो आठवीं में पढ़ चुके हो ना, तो मुझे जो बातें करनी है आपसे वो थोड़ी सी उससे आगे की बातें करनी है। चलिए, बहुत सारे लोगों को मैं बोलता हुआ सुनता हूँ, सारी महिलाएं, महिलावां, महिलाएं होता है शब्द, क्या होता है? महिलाएं। बोलते क्या है? महिलावां। क्या बोलते हैं? तो ये जानबूझ करके जो हम हमारी आदत डाल रहे हैं उस आदत को हमें सुधारना चाहिए, क्योंकि अनजाने में बार बार की गई चीज़ों से हमारी आदत डेवलप हो जाती है। और ध्यान रखिएगा, आदत ही स्वभाव बनती है और स्वभाव मनुष्य के जीवन का चरित्र निर्धारण करता है और चरित्र ही व्यक्तित्व का निर्धारक तत्व होता है। तो ये एक दूसरे से चीज़ें जुड़ी हुई है, हमें इसको चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए। चलिए, कारक के अनुसार क्या संज्ञा शब्द, लड़का शब्द बदलता है? बोलो हाँ या ना। बोलिए, क्या राय है आपकी? हम्म बताइए। यदि मैं आपसे पूछता हूं कि संज्ञा का विकारक तत्व कारक है कि नहीं है, तो क्या उत्तर होगा? है कि नहीं है? बोलो। हम्म है, बोलिए, है। आप लोगों का क्या मानस है? संज्ञा पद है लड़का, वो कारक के अनुसार बदल रहा है, हाँ या ना? बताइए। बिल्कुल बदलता है। कारकीय रूप रचना होती संज्ञा संज्ञा शब्दों की है। किसकी होती है? हमारे यहां पर कितने कारक हैं?
हमारे यहाँ पर का मतलब ये इस रूम की बात नहीं कर रहा, इस कक्ष की बात नहीं कर रहा। हिंदी व्याकरण में कितने कारक है बताओ तो, बताओ। आठ। कितने हैं? और संस्कृत में छह। संस्कृत में विभक्तियां सात है और हमारे यहाँ विभक्तियां आठ हैं। कर्ता ने कर्म को, हरिओम इधर ध्यान रखें, कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग। देखो और कुछ आएगा नहीं आया ये आपको पक्का आता है, है ना। एक तो जैसे स्वागत की संधि सबको आती है, हिमालय की संधि सबको आती है, कर्ता ने कर्म को क्यों पहले दिन गुरुजी यही सिखाते हैं, तो अच्छी बातें आना चाहिए। तो आठ कारक जो हैं, उन आठ कारकों के चिन्ह क्या मैं लड़के के साथ लगा सकता हूं? बोलो हाँ या ना। अरे लगा सकता हूं, नहीं लगा सकता? लड़के ने, लड़के को, लड़के के द्वारा, लड़के के लिए फल लाया हूं, लड़के से मिलके आया हूं, लड़के के पिताजी आए हैं, लड़के में बुद्धि है, हे लड़के इधर आ। बात समझ में आई ना? तो उसका मतलब क्या हुआ कि संज्ञा का विकारक तत्व जो है वचन, कारक, लिंग वचन तो है ही है, लेकिन कारक भी है। हैं? बात समझ में आ रही है? ये ध्यान रखो। अब आपसे मुझे ये बताओ कि ये यदि प्रश्न में करता कि संज्ञा पद के विकारक तत्व कौन सा है, तो कौन सा है बताओ। इसमें अभी तक के अनुसार वचन तो हमें दिखाई दे रहा है, है ना, आगे इसमें है कि नहीं ये हमें पता नहीं। तो तीन तो हो गए, अब चौथे की बात करते हैं। संज्ञा का विकारक तत्व क्या काल है क्या? बोलो हाँ या ना। क्या लगता है आपको, बताइए। हम्म, बताओ क्या लगता है? हम्म, है नहीं है? है। कैसे? लड़का हूं, लड़का था, लड़का रहूंगा। जी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही बात है आपकी। समय के अनुसार सब कुछ बदलता है बेटा, लेकिन कौन सी संज्ञा जो समय के अनुसार बदल रही है?
उम्र ही देख लो लड़के की लड़की।
उम्र देख लें। मैं बच्चा था उस वक्त, जब मैं बच्चा था, है ना, जब मैं बच्चा था तब मुझे लोग क्या कहते थे? क्या मुझे काल के अनुसार, अब फिर वो मैं बच्चा हूं, बच्चा रहूंगा, बच्चा ही था। बच्चा शब्द कहां बदल रहा है काल के अनुसार, ये हमें सोचना है। अब युवा हुआ, प्रौढ़ हुआ, अब भाई अब तो अधेड़ हो गए आप, तो आप हैं युवा तो, लेकिन हमारा कहने का मतलब यह है कि संज्ञा का कोई भी भेद, संज्ञा का कोई भी शब्द काल के अनुसार नहीं बदल सकता।
काल केवल क्रिया में होता है। किसमें होता है बोलो? जाता हूं, जाऊं, जाता हूं, जाऊंगा, जाता जाता था, खाता हूं, खाऊंगा, खाता था, बैठता हूं, बैठूंगा, बैठता था। ये काल जो है, अरे वर्तमान, भविष्य और भूत, ये जो काल है वो किसमें? वो तो क्रिया में है। संज्ञा में कैसे काल हो गया? संज्ञा में कोई काल नहीं होता। तो ये ध्यान रखिएगा, संज्ञा पद कभी भी काल के अनुसार नहीं बदलते, इसलिए मैंने बड़ा सारा चिन्ह लगा दिया, ये ध्यान रखिएगा। आगे बात करते हैं, लड़का शब्द का रूपांतरण क्या वाच्य के अनुसार होता है क्या? वाच्य कितने होते हैं?